हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों यदि आप आईटीआई के स्टूडेंट हैं तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि आईटीआई के लिए यहाँ पर वैकेंसी निकल के आ रही है सेन्ट्रल कोल्फील्ड लिमिटेड की तरफ से, जो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी देने वाला हूं। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं, जो नोटिफिकेशन डेट जारी किया गया है चार नौ दो हज़ार बीस को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जो मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूँ। यदि दोस्तों यदि आप आईटीआई कंप्लीट कर लिए, चाहे आप एनसीवीटी से या एससीवीटी से, तो आपके लिए एक सुनहरा मौका है, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं अधिसूचना के अंतर्गत यहाँ पर साफ लिखा गया है, अप्रेंटिसशिप एक्ट एवं एनएपीएस के तहत एक वर्ष के ट्रेड अप्रेंटिसशिप परीक्षण हेतु अभ्यर्थियों के लिए आवेदन करने हेतु अधिसूचना। यदि आप सेन्ट्रल कोल्फील्ड लिमिटेड की तरफ से जो वैकेंसी आई है इसमें यदि आप फॉर्म को भरने के इच्छुक हैं तो फॉर्म को भर सकते हैं, जो कि इसकी जो लो, लोकेशन है ये आपकी ranchi रखी गई है अर्थात झारखंड रखी गई है। चलिए यहाँ पर बात कर लेते हैं किन किन ट्रेडों के लिए यहाँ पर निकल के आ रही है वैकेंसी। और यहाँ पर जो आपका पहला है फिटर है, दूसरा है वेल्डर है, तीसरा आपका इलेक्ट्रीशियन है, चौथा आपका यहाँ पर मशीनिस्ट है और यहाँ पर पाँचवें नंबर पर computer operator and programming assistant है। जिसमें दोस्तों पोस्ट की बात करें तो फिटर में आपको चार सौ पंद्रह देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको टेंथ पास और आईटीआई कंप्लीट होना चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख भी सकते हैं। यहाँ पर आपको जो क्वालिफिकेशन इसमें है, यहाँ पर हाई स्कूल और आईटीआई कंप्लीट होना चाहिए, चाहे आप एनसीवीटी से आईटीआई के हैं या एससीवीटी से, ये आपके ऊपर कोई मायने नहीं रखता है, आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। बात करते हैं इस भर्ती प्रक्रिया में आपको एज लिमिट कितना मांगा गया है, तो अट्ठारह से इसमें आपको तीस ईयर मांगा गया है, जो कि आप देख सकते हैं। और यदि आप एस सी एस टी और ओबीसी के अंतर्गत आते हैं तो यहाँ पर एस सी एस टी वालों के लिए पाँच ईयर की छूट दी गई है और ओबीसी वालों के लिए तीन ईयर की छूट दी गई है, तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा। और जो एज लिमिट आपका काउंट किया जाएगा पाँच दस दो हज़ार बीस से काउंट किया जाएगा, जो कि आप इसमें देख भी सकते हैं। उसके बाद आप थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं, बात करते हैं यहाँ पर वेल्डर के लिए जो वैकेंसी निकाली गई तो इसमें भी सेम आपका रखा गया है, टेंथ पास और आईटीआई कंप्लीट होना चाहिए। इलेक्ट्रीशियन के लिए यहाँ पर छह सौ तीस है और टोटल पदों की बात करें यहाँ पर तो पंद्रह सौ पैंसठ टोटल पद आ रहा है, जिसमें इलेक्ट्रीशियन में छह सौ तीस है और मैकेनिक में आपका एक सौ पचहत्तर है, computer operator and programming assistant में पचास है, इंफॉर्मेशन एंड यहाँ पर टेक्नोलॉजी सिस्टम मैनेजमेंट के लिए यहाँ पर पच्चीस है, मशीनिस्ट के लिए यहाँ पर पचास है और यहाँ पर आप देख सकते हैं टर्नर के लिए भी यहाँ पर पचास रखा गया है। यहाँ पर मेडिकल कैटेगरी के लिए यहाँ पे जो रखा गया है लेबोरेटरी के लिए पंद्रह है और यहाँ पर मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नीशियन यहाँ पर देख सकते हैं इसके लिए भी पंद्रह यहाँ पर रखा गया है। सब में आपका आईटीआई कंप्लीट होना चाहिए, चाहे आपका एनसीबीटी से आईटीआई हो या एससीवीटी से आईटीआई, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। बात करते हैं यहाँ पर टोटल वैकेंसी की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मेंशन किया गया है पंद्रह सौ पैंसठ टोटल वैकेंसी इसमें मेंशन किया गया है। यदि आप फॉर्म को फिलअप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, और यदि आपको कोई और जानकारी चाहिए तो कमेंट में आप पूछ भी सकते हैं। यहाँ पर बात करते हैं कि आपको ट्रेनिंग के दौरान कितना आपको पेमेंट दिया जाएगा। तो यदि आप आईटीआई के अंतर्गत इसमें फॉर्म को फिलअप करते हैं किसी भी ट्रेड से, तो आपको सात हज़ार पर मंथ आपको यहाँ पर दिया जाएगा ट्रेनिंग के दौरान। जो कि आप दोस्तों जानते हैं ये जो आपकी वैकेंसी निकल के आ रही है अप्रेंटिसशिप के तहत निकल के आ रही है, जो कि आप किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बात करते हैं इसकी अनिवार्यता की, तो आप यहाँ पर जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर साफ लिखा गया अनिवार्य एवं योग्यता, जो कि इसमें पहले नंबर पर लिखा गया जिन अभ्यर्थियों की उम्र दिनांक 5 अक्टूबर 2020 तक 18 वर्ष से कम तथा 35 वर्ष से अधिक होगी उनके आवेदनों पर विचार नहीं किया जाएगा। मतलब कि यहाँ पर 35 से आपका अधिक नहीं होना चाहिए। दूसरे नंबर पर जो यहाँ पर गाइडलाइन है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर साफ लिखा गया है कि अभ्यर्थियों को कम से कम दसवीं की कक्षा उत्तीर्ण और संबंधित ट्रेड अर्थात इलेक्ट्रीशियन, फिटर, वेल्डर इत्यादि में एनसीबीटी या एससीवीटी मान्यता प्राप्त संस्थान से आईटीआई उत्तीर्ण होना चाहिए। आगे इसमें लिखा गया है कुछ यहाँ पर नोट जो कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर साफ लिखा गया है निम्नलिखित अभ्यर्थियों को चयन में प्राथमिकता दी जाएगी। और यहाँ पर और भी सारी यहाँ पर गाइडलाइन लिखा गया है जो कि आप इसको देख सकते हैं। इसमें दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ी जानकारी ये है कि यदि आपने किसी भी पहले से अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग कर ली है, चाहे आपने एडमिशन करके नाम कटवा दिया है, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। इसमें आपको साफ लिखा गया है। और इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको साफ दिखा गया है कि आधिकारिक वेबसाइट apprenticeship dot O R G dot in पर जाके आप इस फॉर्म को आवेदन कर सकते हैं और आवेदन लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां से भी जाकर आप अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट कहते हैं कि आप अप्लाई लिंक नहीं देते हैं, तो मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अप्लाई लिंक दे रहा हूँ, आप वहाँ से भी जाकर पोर्टल पर अप्लाई कर सकते हैं। उससे पहले आप अप्रेंटिसशिप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर सबसे पहले आपको जो मांगा जाएगा रजिस्ट्रेशन ही मांगा गया जाएगा, जो कि यहाँ पर साफ लिखा गया है कि वेबसाइट पर रजिस्टर टैब पर क्लिक करें और अप्रेंटिसशिप पंजीकरण करें और ऑनलाइन पंजीकरण के बाद आवेदक को उसके मेल आईडी एवं स्वचालित मेल की पंजीकरण करना संख्या ए प्राप्त करें। मतलब कि यहाँ पर सोलह डिजिट का जो नंबर होता है वो आपको सबसे पहले करना है, इसको आप ध्यान रखिएगा। बाकी दोस्तों यहाँ पर सिलेक्शन की बात किया जाए तो जैसे कि आप सभी को मालूम है कि अप्रेंटिसशिप की जो भी वैकेंसी आती है वो आपकी मेरिट बेस पे होती है, तो ये भी आपकी वैकेंसी जो है मेरिट बेस पे ही है। और यहाँ पर जो आपको मेरिट के अनुसार यहाँ पर वैकेंसी निकल के आ रही है और यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर कुछ और भी आपको जानकारी दिया गया है कि दिनांक अभ्यर्थियों के द्वारा अप्रेंटिसशिप पोर्टल अप्रेंटिसशिप अर्जी पर किए गए आवेदनों को दिनांक पाँच दस दो हज़ार बीस से पहले माध्यम से सी एल के लिए केवल विचार किया जाएगा। मतलब कि यहाँ पर जो अंतिम तिथि रखी गई है पाँच दस दो हज़ार बीस रखी गई है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। यदि आप फॉर्म को फिलअप करना चाहते हैं तो पाँच दस दो हज़ार बीस से ही पहले फिल कर लीजिएगा, अन्यथा आपको इसमें सिलेक्शन नहीं मिल पाएगा। बाकी यहाँ पर चयन प्रक्रिया की बात करें तो यहाँ पर आपको साफ लिखा गया है, जैसे कि देख सकते हैं कि चयन प्रक्रिया में सिर्फ उन्हीं अभ्यर्थियों को आवेदन पर विचार किया जाएगा जिन्होंने दिनांक 5 अक्टूबर 2020 तक अप्रेंटिसशिप पर सीसीएल के विभिन्न क्षेत्रों के लिए आवेदन किया हो तथा उन्हें पूर्व किसी संस्था मान्यता अप्रेंटिसशिप प्राप्त नहीं किया हो। मतलब कि मैंने आपको पहले ही बता दिया कि आप पहले से यदि अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग कर चुके हैं या अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग में आदि से यहाँ पर छोड़ के चले आए तो आपको यहाँ पर फॉर्म फिलअप करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको इसमें सिलेक्शन नहीं मिल पाएगा। बाकी यहाँ पर आप सारी जानकारी देख सकते हैं और भी यहाँ पर बहुत सारी जानकारी है जो कि इसके नियम और गाइडलाइन, शर्तें और यहाँ पर और भी बहुत सारी जानकारी है जिसको आप आसानी से पढ़ सकते हैं और पूरी जानकारी आप देख सकते हैं। और दोस्तों इस तरह की आप जानकारी चाहते हैं हमारे चैनल के माध्यम से तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि नीचे आपको एक रेड कलर का बटन दिखेगा सब्सक्राइब वाला, उसको दबाकर बगल में घंटी वाला आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिएगा। दोस्तों फॉर्म भरने की प्रक्रिया कुछ इस प्रकार है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर साफ आपको मेंशन किया गया है और यहाँ पर जो आपका जो सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड की तरफ से जो वैकेंसी निकल के आ रही, सबसे पहले यहाँ पर आपको एड्रेस एंड एनवाई लिखना है। उसके बाद यहाँ पर आपको देख सकते हैं ये आपको दो खाली ड्यूरेशन अर्थात आप किस ट्रेड से अप्लाई कर रहे हैं और यहाँ पर C M P F account number और यहाँ पर रिलेशनशिप और यहाँ पर नेम ऑफ the student और उसके बाद डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पर आपको नेम ऑफ इंस्टीट्यूट कॉलेज, मतलब जिस इंस्टीट्यूट से आपने आईटीआई कंप्लीट कर लिया है। उसके बाद नेम ऑफ कोर्स, आपने कौन सा कोर्स किया है, इलेक्ट्रीशियन फिटर या कौन सा कोर्स किया है, इसमें आपको फिल करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर duration of the training required यहाँ पर फिल कर और यहाँ पर आपको टेलीफोन या मोबाइल नंबर, मतलब इस तरह से सारी जानकारी आपको फिल करना पड़ेगा। ये आपका एक नॉर्मल है, जब आप वेबसाइट खोलेंगे तो और भी वहाँ पर बहुत सारे आपको फॉर्म फिलअप करने की प्रक्रिया नई नई नज़र आ जाएगी। तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी जानकारी, उम्मीद है आपको इस तरह की जानकारी पसंद आती होगी। अगर ये जानकारी पसंद आती है तो वीडियो पर लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि हर एक स्टूडेंट तक ये जानकारी पहुँच पाए।